Hello guys, welcome back to my channel Achiever Education. दोस्तों आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से Achiever Education में। दोस्तों देखिए यहाँ लिखा गया है UPSC NDA 1। आप लोगों का UPSC NDA का एग्ज़ाम है, National defence academy का कल एग्ज़ाम है दोस्तों, संडे को एग्ज़ाम होता है प्रत्येक साल प्रत्येक बार दोस्तों, ठीक है। देखिए और क्या लिखा गया है, Exam 2021 to be conducted tomorrow, यानी कल आप लोगों का एग्ज़ाम है दोस्तों। तो आप लोग चेक देखिए दोस्तों, आप लोगों को बोला जा रहा है कि कल आपको क्या-क्या लगेगा दोस्तों एग्ज़ाम में, ठीक है। तो देखिए दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं। क्या लिखा गया है, UPSC Union Public Service Commission will conduct UPSC NDA 1 exam 2021 on Sunday, यानी कल आपका एग्ज़ाम है अप्रैल, कल 18 तारीख है दोस्तों 21, ठीक है। The examination will be conducted in offline mode, offline mode में आपका एग्ज़ाम होगा और दो पेपर में एग्ज़ाम होता है दोस्तों। Mode across the country in various exam centres. The National Defence Academy exam will be conducted in two shift. The first shift will begin at 10 PM। आपका पहला जो शिफ्ट होगा 10 बजे से स्टार्ट होगा दोस्तों, और दूसरा शिफ्ट आपका 12 बजे से होगा दोस्तों, ठीक है। तो और देखिए आगे क्या लिखा गया है, the written examination will comprise question in mathematics and general ability test. The exam duration is 5 hours and the maximum marks are 30 and mathematics I and six, 600. For the general ability test, the written examination will comprise of objective type question. आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा दोस्तों, टोटल 900 मार्क्स का और 5 घंटे का समय लगेगा दोस्तों आपका एग्जाम में, ठीक है। तो आप कौन सा पेन लेके जाइएगा, ब्लू ब्लैक पेन आप लेके जाइए दोस्तों, बॉल पेन, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा भी गया है कैंडिडेट, कैंडिडेट देखिए आगे क्या लिखा गया है, candidate must black ball pen only for both writing and marking answers in OMR sheet. बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, ठीक है। आप ब्लू पेन लेके जाइएगा दोस्तों और एडमिट कार्ड आपको लेके जाना है दोस्तों, और एक आइडेंटिटी कार्ड कुछ भी आप लेके जा सकते हैं दोस्तों, या फिर मान लिया जाए स्कूल का हो, कॉलेज का हो, ठीक है। तो यही खबर है दोस्तों मेनली रूप से। आप अपना एग्ज़ाम अच्छे से दीजिए दोस्तों, कोविड नाइन्टीन की सुरक्षा बहुत इंतजाम अच्छी है दोस्तों, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो आपको जल्द ही प्रोवाइड कर दी जाएगी दोस्तों, जो भी कुछ होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।